फ्रेंड्स, Sangita kitchen में आप सबकी स्वागत है। तो चलिए आज पान के लड्डू बनाते हैं, जो बनाने में बहुत कम समय लगता है, खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है। और फ्रेंड्स, हमारे चैनल को अगर लाइक और सब्सक्राइब शेयर नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए देखिए, यहाँ पे मैंने वन कप कोकोनट ले रखी हूँ, एक कच्चे कोकोनट का पाउडर है। ये देखिए, हाफ़ कप मैंने शुगर ले रखी हूँ। और यहाँ पर टू टेबल स्पून गुलकंद है जो मैं ले रखी हूँ, आप देख सकते हो। क्रश किया हुआ ड्राई फ्रूट और इलायची है जो मैं ऑलरेडी क्रश कर रखी हूँ। तीन से चार टेबल पान के पत्ते हैं, इसे मैं अच्छे से वॉश करके ले रखी हूँ। पान पत्ते को मैंने तोड़ तोड़ के ग्राइंडर में डाल दी, हाफ कप मिल्क के साथ इसे मैं ग्राइंड कर दूँगी। ये देखिए देखिए मैंने ग्राइंड कर दिया। ऑलरेडी मैंने कढ़ाई को गर्म कर रखी हूँ, गैस मीडियम फ्लेम पे one cup sorry one table spoon घी डाल दी मैं इसमें। अब कोकोनट जो का पाउडर जो है ना वो गीला है, क्योंकि मैंने कच्चे कोकोनट का ग्राइंड कर दी थी। इसे मैं ड्राई होने के लिए हल्का एक मिनट भून दी। अब जो पान के पत्ते का मैंने ग्राइंड की थी उसे मैं छन्नी से छान के इसमें डाल देती हूँ। और जो मोटा वाला है उसे मैं नहीं डालूँगी, उसे मैं हटा दूँगी। ये देखिए इस टाइप से, इसीलिए मैंने छन्नी से छान दिया था ताकि मोटे वाला ना जाए, निकल जाए बाहर। आप देख सकते हो, ये देखिए अब इसे मैं नहीं डालूँगी, हटा दूँगी। फ्रेंड्स, इसे बनाने में बहुत कम समय लगता है, आप किसी भी फेस्टिवल में आराम से बना सकते हो। अब देखिए इसे मैं मिक्स कर देती हूँ। गैस का फ्लेम लो कर देना है। यहाँ हाफ कप शुगर मैं डाल देती हूँ डायरेक्ट। मैंने यहाँ पर चाशनी बिल्कुल नहीं बनाई हूँ, डायरेक्ट मैंने शुगर डाली हूँ। और इसे लो गैस पर भूनते रहना तीन से चार मिनट। ये देखिए तीन से चार मिनट के बाद कलर देखो आप कितना सुंदर आया। मैं यहाँ पर कलर बिल्कुल यूज़ नहीं की हूँ, ओरिजिनल कलर है पान के पत्ते की। यहाँ हाफ कप मैंने मावा भी डाल दे रही हूँ ताकि लड्डू की टेस्ट और अच्छी आए। अब इसे भूनते रहना जब तक ये मेल्ट ना हो जाए अच्छे से। ये देखिए मेल्ट हो चुका है। अगर हल्का फुल्का है इसे तो मैं हल्का इसे दबा दबा करके मावा को मेल्ट कर देती हूँ, मिक्स कर देती हूँ अच्छे से। ऐसे दो तीन मिनट के लिए बॉल में निकाल करके मैं रख दूँगी। ये देखिए दो मिनट मैं निकाल कर रख दी थी, हल्का ठंडा हो गया है। अब जो गुलकंद है उसमें जो ड्राई फ्रूट है वो मैं डाल देती हूँ। ये देखिए यहाँ पे, और कच्चे जो नारियल का ग्राइंड करके पाउडर बनाई थी वो मैं इसमें थोड़ा रख ली थी, गुलकंद में मिक्स कर देती हूँ। सारे को अच्छे से मिक्स कर दूँगी मैं। ये देखिए इस टाइप से।
अब मैं थोड़ा सा हाथों में घी लगा लेती हूँ। वैसे तो कोकोनट में घी होता है, छोड़ता है, लेकिन तभी मैं लगा ली हूँ ताकि लड्डू का जो है ना चिकनाहट अच्छा हो। ये देखो, अब मैं थोड़ा सा लेके इस तरह से गोल कर ली। लड्डू का आकार पहले दे दे रही हूँ। उसके बाद इसे फिंगर से दबा करके इसमें गुलकंद का स्टफिंग कर दूँगी इस तरीके से। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करना और बनाना और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपके पान के जो लड्डू हैं वो कैसी बनी है। ये देखिए, चारों तरफ़ से फिंगर से मैं इसे घुमा घुमा करके अंदर की ओर गुलकंद करके इस तरह गोल कर दी। देखिए, हमारा लड्डू तैयार हो चुका है। देखिए, कितना सुंदर बना है। इस तरह से सारे लड्डू को मैं बना लेती हूँ। ये देखिए, बन गया। अब सूखा जो कोकोनट का पाउडर है ना, इसमें मैं इस लड्डू को लपेट दूँगी अच्छे से, इस टाइप से। आप देख सकते हो इस तरीके से कितना सुंदर बना सारे लड्डू को मैं इसी तरह से लपेट दूँगी कोकोनट में। ये देखो तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी अगर आपको पसंद आती है, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि अगला वीडियो मैं आपके सामने लेके आऊँ। Thank.